आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ kaju Namakpare की recipe जो बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही crispy भी बनता है। और होली का सीज़न है तो namakpare तो हर घर में ही बनते हैं। तो चलिए फटाफट से देखते हैं recipe. तो hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज बहुत ही सिंपल सी recipe है, तो चलिए बिना देर किए बनाना शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे namakpare बनाने के लिए मैंने ले लिया है एक बाउल में यहाँ पे मैदा। तो ये एक कटोरी मैदा है और इसको अब हम बड़े से बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे अजवाइन। तो यहाँ पे मैंने एक छोटी चम्मच अजवाइन ली है, जिसको हाथों से अच्छे से क्रश करके और फिर डाल दिया इसमें। और उसके बाद आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने डाला है नमक। तो फ्रेंड्स, namakpare में ना आप अजवाइन ज़रूर डालिएगा, इसका फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे हमने डाला है ऑयल। तो यहाँ पे चार बड़े चम्मच मैंने ऑयल डाला है मोयन के लिए, जिससे ये बहुत ही खस्ता बनेगा। और इसको हम अच्छे से मैदे के साथ ऐसे ही अभी सूखा मिला लेंगे। और जब आपको मोयन चेक करना हो ना, तो बस आप इसकी बाइंडिंग बना के देखिए, बहुत अच्छी बाइंडिंग बन जाती है। तो इसका मतलब आपका मोयन बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल परफेक्ट मोयन है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से इसकी बाइंडिंग हो रही है ना, मतलब मोयन एकदम हमारा परफेक्ट है। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के और इसका एक डो तैयार करेंगे। तो पानी आप थोड़ा-थोड़ा सा ही डालिएगा, एक साथ मत डालिएगा, जिससे पानी का भी हमारा अंदाज़ा चलेगा ना। ज़्यादा हमको गीला नहीं करना है अपने डो को, मतलब और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं करना है। तो ये देखिए ये थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और फिर हम जैसे रोटी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही आटा लगा लेंगे। थोड़ा सा उससे टाइट आटा लगाएंगे। तो ये देखिए हमारा आटा लग के रेडी है। और इसको अब हम रख देंगे दस मिनट के लिए ढक के रेस्ट करने के लिए, जिससे ये आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे ये दस मिनट हो गए थे और अब हम इसको निकाल के और एक बार और थोड़ा सा अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको हल्का सा एक दो बार आप हाथों से रगड़ के इसको अच्छे से स्मूथ कर लीजिएगा। और ये हमारा बिल्कुल अच्छा सा परफेक्ट डो बन के रेडी है namakpare के लिए। इसको अब हम दो बराबर भागों में डिवाइड कर लेंगे। और ये देखिए दो बराबर भागों में आप इसको डिवाइड करके थोड़ा सा जैसे रोटी का लेते हैं उसे थोड़ा बड़ा साइज़ में और लोई कट कर लेंगे। और उसके बाद हम इसको खूब बड़ा सा एक रोटी बेल लेंगे। जितना रोटी बनाते हैं उसे थोड़ा सा मोटा रखेंगे, ज़्यादा पतला नहीं करेंगे। तो ये देखिए इसको यहाँ पे मैंने बेल लिया और आप देख सकते हैं इसकी थिकनेस थोड़ी मोटी है, ज़्यादा पतली नहीं है। और उसके बाद आप कोई भी ऐसे ढक्कन ले लीजिए जिसका सिरा जो है वो नुकीला हो थोड़ा सा, मतलब। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे एक ढक्कन ले लिया है। और इसी तरह आप पूरा सर्कल नहीं काटना है, आधे जैसे मून वाला शेप होता है ना, इस तरह से आप इसको कट कर लीजिए। और बिल्कुल ये काजू के शेप में आ जाता है।
ये देख रहे फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरह से आप ऐसे कट करते चलिए। तो यहाँ पे मैंने ऐसे ही इसको कट कर लिया। हाफ कट करेंगे तो ये हाफ सर्कल में कट होगा और बिल्कुल इसका शेप काजू शेप जैसा आता है। तो ये देखिए इसी तरह से मैंने ये सब कट कर लिया है और उसी तरह से आप दूसरे हिस्से से भी कट कर लिए कर लीजिएगा और उसके बाद जो एक्स्ट्रा पार्ट बचे फिर आप उसको फिर दोबारा से हम उसको बेल लेंगे और यूज़ कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसी तरह सारा कट कर लिया है। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे सारे kaju Namakpare को ऐसे कट कर लिया था और यहाँ पे फिर मैंने यहाँ पे दूसरी जो लोई हमारी थी उसको भी ऐसे ही बेल लिया है और अब हम दूसरे शेप में कट करेंगे। तो एक तो हमारा kaju Namakpara बन जाएगा और दूसरा अब हम स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। तो आप ये चारों तरफ से ऐसे कट कर लीजिएगा और इसको आप स्क्वायर शेप दे देंगे। उसके बाद फिर हम ऐसे कट करके और सिंपल जैसे हम बनाते हैं अक्सर namakpare, तो बिल्कुल उसी तरह से आप स्क्वायर शेप में इसको कट कर लीजिएगा। तो आपके दो तरह के namakpare बन के रेडी हो जाएंगे। तो ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, अब हम इसको करेंगे फ्राई। तो यहाँ पे मैंने रख दिया था कढ़ाई, उसमें थोड़ा सा मैंने ऑयल डाल दिया है और तेल हमारा गर्म है अच्छे से। और जब हमारा तेल गर्म रहेगा तब हम अपने namakpare को इसमें डालेंगे और उसके बाद फिर हम इसको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे। तेज़ आंच पे आप करेंगे तो ऊपर से तो एकदम कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से वो कच्चा रह जाएगा और उतना crispy भी नहीं बनेगा। तो आप एकदम लो फ्लेम पे इसको अच्छे से इसको फ्राई कर लीजिएगा। तो फ्राई होने में सात से आठ मिनट लगते हैं लो फ्लेम पे। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे kaju Namakpare बन के रेडी हो गए हैं और आपको देखने से भी लग रहा होगा बहुत ही crispy बनते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और यहाँ पे मैंने बनाया है थोड़ा सा मसाला ऊपर से डालने के लिए, तो मैंने आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, उसके बाद लाल मिर्च पाउडर और यहाँ पे मैंने चाट मसाला पाउडर और थोड़ा सा काला नमक, बस इतना ही डाला है। बेसिक से मसाले हैं जो सबके घर में अवेलेबल होते हैं। और बस इसको हम ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देंगे तो थोड़ा सा ये और चटपटा लगेगा। तो आप इसको tea time snacks में भी इंजॉय कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने थोड़ा सा इस पर नमक डाल दिया है और बस ये हमारे चटपटे से kaju Namakpare बन के रेडी हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for.